नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय। एजुकेशन नावडीज ये सब्जेक्ट है आज के वीडियो का, बिकॉज कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि एजुकेशन का स्तर जो है वो धीरे धीरे मुझे नहीं लगता कि बढ़ रहा है, ऊपर से ये घट रहा है। उसका रीज़न यही है कि आप दूसरों की कंपैरिजन में आपके बच्चे को इतने आगे दौड़ाना चाह रहे हो, आप उसको चलना नहीं सिखा रहे हो, आप उसको सीधा बोल रहे हो जाओ भागो। कहीं ना कहीं आपका बेटा उस चीज़ के लिए सक्षम है या नहीं वो भी आप लोग नहीं देख रहे हो। आप खुद अगर एज अ पेरेंट अगर आप देखोगे, जब आप लोग पढ़ते थे तब 72% का इम्पोर्टेंस था, अच्छी जॉब के लिए डिस्टिंक्शन कहलाता था। जबकि अभी आप लोग देखो कि ये मुझे भेड़ चाल ही लगती है, नब्बे टके लाना, नाइन्टी नाइन परसेंटेज, मुझे मुझे नहीं लगता कि आगे चल के इसमें से किन्हीं लोगों को पता नहीं जॉब्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। क्योंकि एजुकेशन का जो एक डिफरेंस रहता था first class, second class, third class, वो कहीं ना कहीं ख़त्म ही हो गया है। आज का स्टैंडर्ड एक हो गया है नाइन्टी परसेंट के ऊपर। तो क्या आपको लगता है कि उसके नीचे जो परसेंटेज लाते हैं वो बच्चे क्या यूनिक नहीं है? मेरे हिसाब से मैं ऐसा मानती हूँ कि हर एक इंसान में ना एक यूनिक क्वालिटीज़ होती है जिसको सिर्फ परखने की ज़रूरत होती है। बहुत सी बार पेरेंट्स ऐसा होता है कि जहाँ उनके बच्चे उन लोगों के सामने अपने यूनिक आइडियाज़ अगर रखने भी जाते हैं तो वो लोग उसको अवॉइड कर देते हैं, just on the name of education कि तुम पढ़ाई लिखाई में ध्यान दो, ये सब चीज़ें तुम्हारे अभी कोई करने की काम नहीं है। आप अपने बच्चों को किसी और बच्चों के साथ कंपेयर ना करें, क्योंकि जिस दिन आपका बच्चा अगर आपको मुकेश अंबानी के साथ कंपेयर करने लग गया ना तो आप कहीं के नहीं रहोगे। तो किसी और की यूनिकनेस के साथ अपने बच्चे की यूनिकनेस को पहचाने बगैर उसको इस चीज़ में दौड़ने के लिए रख देना, ये मुझे लगता है ये अंधापन है। आपका बेटा क्या चाहता है, किस चीज़ के लिए सक्षम है, आप ये सोचे, ना कि आपके फ्रेंड सर्कल में या आपकी सोसाइटी में या आपके समाज में या आपके रिलेटिव के बच्चे ने ये किया, इस वजह से आपके बच्चे को आप उसी तरीके से धकेल रहे हो। तो ये मुझे लगता है कि एज अ पेरेंट अगर आप ये कर रहे हैं तो आप सबसे बड़े फेलियर्स हैं। कहीं ना कहीं आप अपने बच्चे का अंदरूनी जो उसकी जो मतलब उसकी जो यूनिकनेस है वो आप नहीं पहचान पा रहे हो और आपका बच्चा डिप्रेशन की तरफ शायद जा रहा है जो आप जज भी नहीं कर पा रहे हैं। पढ़ाई लिखाई में मुझे नहीं लगता कि 90% से ऊपर लाना ही एक स्टैंडर्ड है, मुझे नहीं लगता ये, क्योंकि हमारे अगर देखें तो बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं जो शायद अंडर ग्रेजुएट्स है, बहुत सारे ये बॉलीवुड के जो एज ऑफ नाउ, मैं तो बॉलीवुड वालों को मतलब चप्पल ही समझती हूँ, लेकिन आज की यंग जनरेशन के लिए जो उनके रोल मॉडल्स हैं, आप उन लोगों को देखो, वो लोग अंडर ग्रेजुएट्स होते हैं, शायद कॉलेज भी नहीं गए होते हैं, लेकिन वो लोग सक्सेस है। वाई? बिकॉज कहीं ना कहीं उन लोगों में अपने जिस फील्ड में वो है वो उनमें यूनिकनेस था।
आप अपने बच्चों के साथ कभी बैठकर बात करें कि वो फ्यूचर में क्या करना चाह रहे हैं, ना कि ये कि तुम्हें नब्बे परसेंट आ गए, चलो साइंस ले लो, कल से तुम्हारी ये ट्यूशन चालू हो जाए। क्या जब आप पढ़ते थे या तब दो तीन लाख रुपए के ट्यूशन्स होते थे? दो तीन लाख रुपए शायद किसी की सालाना ना सैलरी नहीं होती है। और ये सब चीज़ें प्राइवेटाइजेशन के चलते ये सब चीज़ें इसलिए बढ़ रही है क्योंकि आप इन चीज़ों को हवा देते हैं। कोई भी बच्चा ट्यूशन के बगैर नहीं पढ़ सकता, ये चीज़ मैं नहीं मान सकती हूँ, क्योंकि अगर ऐसा होता तो सब्जी बेचने वाले और रेकड़ी लेकर घूमने वाले बच्चों माँ बाप के बेटे कभी भी आईएएस या आईपीएस नहीं बन पाते। जबकि आपके एसी में बैठकर आपके जो बच्चे जो दो तीन लाख रुपए के ट्यूशन रखते हो आप, वो कहीं ना कहीं उस लेवल तक नहीं पहुँच पाते हैं जो एक्सपेक्टेशंस आप उनसे लगा कर बैठे हैं, क्योंकि उनको खुद को वो कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम इस लेवल पर जा पाएंगे। तो उनको वो करवाइए जो उनको लगता है कि वो उनमें टॉप कर सकते हैं। जैसी मेरी थिंकिंग है, मुझे लगता है आज अगर आपके ऑफिस का अगर प्यून भी होगा ना, तो उसमें वो एक यूनिक पॉइंट होगा जो शायद आप में नहीं होगा। आपके वहाँ जो झाड़ू मारने आता होगा ना, उसके पास एक यूनिक पॉइंट ऐसा होगा जो शायद आपके पास नहीं होगा। तो हर एक इंसान को ना भगवान ने ऐसे ही फोकट तो पृथ्वी पर भेजा नहीं है, हर एक इंसान में एक यूनिकनेस भेजी है भगवान ने। उस चीज़ को आप कंपेयर करें। आज बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? डिप्रेशन के कारण, क्योंकि माँ बाप की कंपैरिजन और एक्सपेक्टेशंस इतने हाई हो गए हैं उन लोगों से कि बच्चे शायद उसको पूरा नहीं कर पा रहे हैं। उसकी वजह से वो डर जाते हैं कि शायद ये दो तीन लाख रुपए के ट्यूशन्स जो रखे हैं, इतने रिलेटिव्स जो आकर पूछते हैं, पता नहीं हम क्या जवाब देंगे, मेरे माँ बाप मुझसे क्या कहेंगे। उसी प्रेशर में आज बच्चे सुसाइड कर रहे हैं। तो ये चीज़ें ना कर कर आपका बच्चा जिस फील्ड में आगे बढ़ सकता है उसमें आप उसका दिमाग लगवाओ, ना कि इन सारी चीज़ों में। आप लोग अगर देखोगे तो कितने आईएएस और आईपीएस ऐसे होंगे जो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े हुए होते हैं। आपके बच्चे तो इतनी शानदार और आलीशान स्कूलों में पढ़ते हैं, फिर अगर आईएएस आईपीएस कैडर पे नहीं जा पा रहे तो उसके पीछे शायद रीज़न है कि आपने ज़बरदस्ती उनके ऊपर वो एजुकेशन थोप दिया है। उससे अच्छा है उन लोगों को वो करने दे जिनमें वो यूनिक है। अभी जो भारत सरकार चला रही, जो आत्मनिर्भर जो आप देख रहे हो, वो क्या है? हर एक इंसान का एक यूनिक पॉइंट है जिसको वो यूटिलाइज कर सकता है अपने देश के लिए। आज आप लोग देखो, यहाँ से पढ़े लिखे लोग अब्रॉड में जाके क्या करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर अच्छी जॉब्स कर सकते थे, लेकिन वहाँ पर जाकर तो मजदूरी ही करते हैं, तो उसका कोई सेंस नहीं बनता है। उससे अच्छा है कि आपका बच्चा जिस चीज़ में माहिर हो, आप उसका दिमाग उसमें लगवाए। मुझे नहीं लगता कि डिग्री सर्टिफिकेट, आज अगर आप मैथ्स में अगर ये थीटा वीटा नहीं सीखोगे, मुझे नहीं लगता आप कभी भी इंटरव्यू में जाओगे तो आप लोगों को ये पूछा जाएगा x square plus y square is equal to minus y square क्या होता है। आप, मुझे नहीं लगता कहीं भी ये पूछा जाता है। तो खामखा उस चीज़ के लिए आपके बच्चों पर इतना प्रेशर बनाना और उस चीज़ को लेकर अपने बच्चे को अपने आप से दूर करना मेंटली और फिज़िकली, मुझे नहीं लगता ये कहीं ना कहीं ये सक्सेस है।
उससे अच्छा है कि आप अपने बच्चों से पूछ कर जहाँ उनको लगता है हाँ बहुत सारे बच्चे इतने मैच्योर्ड होते हैं जो बोलते हैं कि मुझे नहीं पढ़ना इतनी बड़ी स्कूल में, आप मेरे को सामान्य वाली स्कूल में लगाओ लेकिन मेरे को ये चीज़ें करने दो। तो आप अपने पैसे वहाँ इन्वेस्ट करें, ना कि इन प्राइवेटाइजेशन स्कूल में हाई प्रोफाइल बच्चों के साथ पढ़ाने के साथ उनकी ज़्यादा फीस भरने से बेहतर है कि वो पैसा आप वहाँ पर लगाए जो बच्चा आपका इंटरेस्ट लेकर लाइफ में आगे बढ़ पाए। क्योंकि अगर आपका बच्चा इतने प्रेशर में अगर सुसाइड कर लेगा तो फिर आपके पैसे कुछ काम के ही नहीं है। क्योंकि जब आपको समय देना था तब एज अ पेरेंट आप उसको वो चीज़ नहीं दे पाए, क्योंकि हर एक चीज़ ना पैसा नहीं होता है। तो शायद अगर आप ये चाहते हैं, क्योंकि एजुकेशन का लेवल कल हो सकता है सौ में से एक सौ एक मार्क्स भी आएंगे दस साल बाद, उसका मुझे नहीं लगता ये भेड़ चाल है। कहीं ना कहीं ये बच्चे आगे वाले फ्यूचर में खो जाएंगे, क्योंकि अगर सौ में से अगर पचपन बच्चे अगर सौ के सौ मार्क्स लाते हैं तो कहाँ जाकर इन लोगों को रोज़गार मिलने वाला है। तो अपने आप को उस स्तर में डालें, अपना बच्चा किसी का नौकर बन के नौकरी करे उससे अच्छा है उसको अपने हिसाब से अपना बिजनेस डेवलप करने दे, जहाँ उसका दिमाग अच्छा चलता है उसको वो राह पर चलने दे। आपका बच्चा आपके लिए बहुत यूनिक है, कभी हो सके तो बैठकर प्लीज़ उसके साथ वो यूनिक पॉइंट ढूंढे और उसके साथ बात करें उसके फ्यूचर के लिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।